नमस्कार मैं विनोद जौर की खेती में आप सभी का स्वागत करता हूँ जौर की प्रजातियां जौर की खेती ज्यादा तर कम वर्षा वाले छेतरों में की जाती है जौर की मुक्ता दो प्रकार की प्रजातियां पाई जाती है पहला समाने प्रजातियां जैसे की वर्षा CSB 13, CSB 15, बुंदेला एवं बिजेता हैं दूसरे प्रकार की संकर प्रजातियां हैं जैसे की CSH 9, CSH 13, CSH 14, CSH 16, CSH 18 एवं CSH 23 आदि हैं खेत की तैयारी जोरकी खेती के लिए हलकी एवं दोमट भूम उप्युक्त होती है इसके साथ साथ बुंदेल खंड जैसी काली मिट्टी में भी इसकी खेती की जा सकती है पहली जोताई मिट्टी पलटने वाले हल से तथा बाद में दो तीन जोताई देसी हल या कल्टीवेटर से करके खेत को भुरुरा बना लेना चाहिए तथा इसके साथ ही पाटा लगा कर खेत को संतल कर लेना चाहिए बीच की मात्रा एवं बुआई जोर की बुआई में परजातियों के अनुसार प्रत हेक्टेर अलग-अलग मात्रा लगती है समान परजातियों में 10-12 किलोग्राम तथा संकर परजातियों में 7-8 किलोग्राम मात्रा प्रत हेक्टेर लगती है बुआई में लाइन से लाइन की दूरी 45 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 15-20 सेंटीमीटर रखने चाहिए देर से पकने वाली अरहर की दो लाइनों के बीच में एक लाइन जोर की बोना लाबदायक रहता है बोगाई के पूर्व 20 ग्राम थीरम या 2 ग्राम कारवेंडा जिम से प्रति किलोग्राम बीच की दर से बीच को सोधित करके ही बोगाई करनी चाहिए खाद एवं उरोरग खेत की आखरी जुताई के समय 100 से 125 कुंतल सडी गोबर की खाद प्रत हेक्टेर की दर से मिला देना चाहिए अच्छी उपज प्राद करने है तो 80 kg नतरजन, 40 kg फासफोरज, 20 kg पोटाज तत्य के रूप में प्रत हेक्टेर की दर से प्रियोग करना चाहिए नत्रजन की आधी मात्रा वा फासफोरस एवं पोटास की पूरी मात्रा खेत में बोवाई के समय कूडों में बीच के नीचे डालना चाहिए नत्रजन की सेस आधी मात्रा बोवाई के लगभग 30 से 35 दिन बाद खड़ी फसल में प्रियोग करना चाहिए सिचाई ज़ार की फसल वर्षा रित्व की होने के कारण वर्षा का पानी ही परयाप्त होता है लेकिन वर्षा ना होने पर फसल में भुट्टा या बाले निकलते समय और दाना भरते समय यदि खेत में नमी कम हो तो सिचाई और सकता नुसार एक या दो बार करनी चाहिए खरपतवार नियंतरन बुवाई के 15 से 20 दिन बाद पहली निराई गुलाई करके खरपतवारों को खेत से निकाल कर नियंतरन कर सकते हैं यदि खेत में अधिक खरपतवार उखते हैं तो बुवाई के एक दो दिन की अंदर 185 लीटर प्रति हेक्टेर की दर से छिड़काव करना चाहिए जिससे की खरपतवारों का जमाव ही ना हो सके रोग नियंतरन जोर में भूरा फफून एवं सूत्र क्रमी रोग लगते हैं इनकी रोग थाम के लिए रोग रहित प्रजातियों की बुवाई करनी चाहिए इसके साथ ही बीश सोधित करके बुवाई करनी चाहिए यदि रोग दिखाई दे तो दो किलोग्राम प्रत हेक्टर की दर से महिंको जेब का छिड़काव करना चाहिए कीट नियंतरन जोर में सूट फ्लाई तनाचेदक एर हेट कैटर पिलर एवं जोर का माइट लगते हैं इनकी रोग थाम हेट संस्तुत प्रजातियों एवं बीश सोधन के पस्चात ही बुवाई करनी चाहिए इसके साथ ही क्यूनालफास 25 एसी की 1.5 लीटर मात्रा तथा डाई मेथोएट 30 एसी 1 लीटर मात्रा प्रत हेक्टर की दर से छिड़काव करना चाहिए कटाई एवं उपज ज्वार की कटाई दो प्रकार से की जाती है पहली जब संपूर पौधा सूख कर तयार हो जाए तथा दूसरी केवल भुट्टे पक कर तयार हो जाए तो पौधे से अलग करके रखना चाहिए कटाई के बाद धूप में सुखा कर बैलों से या टेक्टर से दाय चला कर या डंडों से पिटाई करके दाना अलग कर लेना चाहिए समान प्रजातियों से 30 से 35 कुंतल एवं संकर प्रजातियों से 35 से 40 कुंतल प्रित हेक्टेर की दर से उपजप्राप्त होती है धन्वाद